Welcome all of you, आप सभी का स्वागत है आपके इस यूट्यूब चैनल और आपके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। हमने लास्ट के लेक्चर्स के अंदर जो नियम पढ़े थे, कुछ गैसेस के लिए लो पढ़े थे, बॉयल्स का नियम, चार्ल्स का नियम, गैलुसो का नियम और डाल्टन का आंशिक दाब का नियम हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे स्वतंत्रता की कोटियाँ और उसके साथ साथ ऊर्जा समविभाजन का नियम। उसको पढ़ने से पहले हम हल्का सा जो टॉपिक हमारा आता है स्वतंत्रता की कोटियाँ, कोटियाँ जो हैं वो किस तरीके से डिफाइंड होती हैं स्वतंत्रता की कोटियाँ के रूप में। हम बेसिकली आदर्श गैस की बात करेंगे क्योंकि हमारा जो चैप्टर है, हमारी जो यूनिट है वो आदर्श गैस से संबंधित है। ओके, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम इसे कहा जाता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम। सबसे पहले ये तीन तरीके की कोटियां होती है डिग्री ऑफ फ्रीडम। मतलब कहने का ये है कि आदर्श गैस का कोई भी पार्टिकल्स है वो तीन तरीके से रोटेशन, तीन तरीके से क्या कर सकता है, अपनी डिग्रियों को शो करता है। पहली डिग्री स्थानांतरण, यानी जिसे हम कहते हैं ट्रांसफर, स्थानांतरण जिसे हम ट्रांसफर कहते हैं कि ट्रांसफर की कोटि कौन सी होगी। और दूसरा है घूर्णन गति जिसे हम रोटेशन कहते हैं, और थर्ड आता है कंपन यानी वाइब्रेशन मोशन। अब ये तीनों प्रकार की कोटियां जो हैं, हमारे पास जो कोटि मिलनी है, जो डिग्री ऑफ फ्रीडम मिलना है, ये तीन गुणों के कारण मिलना है। पहला स्वतंत्रता, स्थानांतरण, दूसरा हमारे पास आता है घूर्णन और तीसरा आता है कंपन। तीनों प्रकारों से हमें क्या मिलती हैं, इनकी कोटियां मिलती हैं। तो आपके सामने एक टेबल दी गई है, तो टेबल के अंदर आदर्श गैस लिखा गया है। आदर्श गैस के स्थानांतरण की कोटियां तीन होती हैं, जिसमें एकल परमाणु, द्वि परमाणु और त्रि परमाणु। बेसिकली हम तीनों बातों, तीनों को ही कंसीडर करेंगे, हालांकि बहु परमाणु भी होता है। तो सबसे पहली बात सुनिए, स्थानांतरण की कोटि क्या है। कोई भी गैसीय पर, परमाणु या अणु कह दिए थे, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरण के लिए, एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरण के लिए आवश्यक रूप से जो फ्रीडम मिलता है, जो हमारे पास फ्रीडम मिलता है, उसे स्थानांतरण कहते हैं। नाम से स्पष्ट है। परंतु ये किस किस साइज की होते हैं, किस टाइप के होते हैं, देखिए एक्स, वाई और जेड। मान लीजिए मेरे पास जो पार्टिकल्स हैं, मान लीजिए मेरे पास पार्टिकल हैं, परमाणु है, कोई गैस का अणु है, अब वो कितने तरीके से स्थानांतरण हो सकता है, या तो वह एक्स डायरेक्शन की ओर जाएगा, या वाई की ओर जाएगा, या जेड की ओर जाएगा। तीनों में से किसी भी डायरेक्शन के अंदर वो मूव कर सकता है। पहली बात तो ये। अब यहां पर हम ये कह दें कि स्थानांतरण कितने टाइप टाइप का हो गया, तीन टाइप का, एक्स डायरेक्शन, वाई और जेड डायरेक्शन। अब यहां सुनिएगा, सबसे पहले स्थानांतरण किस डायरेक्शन की होगा। यदि आदर्श गैस है तो वहां तीन तरीके के स्थानांतरण हो सकते हैं। यदि एकल परमाणु गैस है, कौन सी गैस है? एकल परमाणु, तो एकल परमाणु के लिए हमारे पास किस तरीके का सिस्टम आता है? यदि कौन सा परमाणु है? एकल परमाणु, तो एकल परमाणु है यानी एक परमाणु है तो वो तीन टाइप से क्या कर सकता है? मूव कर सकता है। यदि द्वि परमाणु हो, दो परमाणु हो तो भी क्या कर सकता है? तीन टाइप से, और यदि तीन परमाणु हो तो भी क्या कर सकता है? तीन टाइप से स्थानांतरण हो सकता है। यानी जो ट्रांसफर है वो एक्स वाई जेड तीनों डायरेक्शन के अंदर संभव हो सकता है। पहली बात तो ये क्लियर होगी। चलिए सेकंड बात करें घूर्णन की। घूर्णन का मतलब होता है रोटेशन। वह पार्टिकल जो अपने एक्सिस पर क्या करता है? घूर्णन करता है, यानी जो अणु है, जो हमारे पास गैस का परमाणु है, वो किस डायरेक्शन यानी वो किस टाइप कर, किस एक्सिस पर क्या करेगा? घूर्णन करेगा। तो एकल परमाणुओं के लिए घूर्णन रोटेशन, मान लीजिए मेरे पास एकल परमाणु है तो उसका रोटेशन क्या है? संभव नहीं है, उसका रोटेशन संभव नहीं है। तो यहाँ पर एकल परमाणु के लिए जो घूर्णन, जो घूर्णन कोटि है वो कितनी होगी? जीरो होगी। सेकंड बात करें द्विपरमाणु गैस के लिए, द्विपरमाणु का मतलब यहाँ पर दो परमाणु हैं, तो दो परमाणुओं के बीच में क्या होगा? आपस में रोटेशन संभव हो सकता है, यानी दो परमाणु के लिए दो रोटेशन होंगे, एक तो एक्स एक्सिस पर और एक वाई एक्सिस पर, तो इसलिए द्विपरमाणु के लिए हमारे पास दो होंगे। त्रिपरमाणु के लिए हालांकि होने तो तीन, तीन चाहिए क्योंकि यहाँ पर त्रि परमाणु है, परंतु यहाँ पर रोटेशन जो होता है वो एक्स और वाई यानी टू डी फॉर्म के अंदर हमारे पास रोटेशन मिलता है, इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पर दो लिखेंगे। चलिए कंपन, फर्स्ट जो हमारे पास आता है एकल परमाणु। यदि आदर्श गैस के लिए एकल परमाणु ले तो उनके लिए अगर वाइब्रेट करवाया जाए तो वाइब्रेट की जो गति है वो शून्य रहती है। द्वि परमाणु के लिए यानी मेरे पास दो परमाणु है तो उनके वाइब्रेशन की स्टेट क्या रहती है? दो रहती है। ओके, और त्रि परमाणु के लिए भी क्या रहती है? दो रहती है। ओके, तो यहाँ पर जो कंपन की अवस्था है यानी त्रि परमाणु के लिए मेरे पास जो अवस्थाएं हैं वो क्या रहती है? शून्य रहती है, क्योंकि तीनों परमाणु क्या है, या तो एक्स और वाई जिनों डायरेक्शन के अंदर है। हमें ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना, सिर्फ इस टेबल को याद रखना है कि स्थानांतरण के लिए एकल द्वि और द्वि और त्रि के लिए तीन तीन, घूर्णन के लिए दो दो और कंपन के लिए तीन। और टोटल कोटियां कितनी हुई? स्थानांतरण, घूर्णन और कंपन, इनको मिलाकर जो बनने वाली जो कोटियां हैं, इन तीनों का जो जोड़ करेंगे, जोड़ने पर जो बनने वाली कोटियां होंगी उसे हम स्वतंत्रता की कोटि कहते हैं, जिसे हम एफ से डोनेट करते हैं। कि क्या करते हैं? एफ से डोनेट करते हैं, फ्रीडम ऑफ डिग्री। ओके, चलिए, तो आदर्श गैस के लिए तीन, एकल के लिए तीन, द्वि परमाणु के लिए फाइव और त्रि परमाणु के लिए सेवन, थ्री और फाइव और टू।
ओके, तो ये हमारे पास कितनी प्राप्त हुई, सेवन तरीके से यहाँ पर प्राप्त होती है। तो हम तीनों के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। ऊर्जा संरक्षण, ऊर्जा समविभाजन का नियम क्या है, सबसे पहले उसको कंसीडर करेंगे, फिर एकल परमाणु और द्विपरमाणु और त्रिपरमाणु गैस के लिए हम क्या करेंगे, इनकी कवर बातों को कवर करेंगे। तो देखिए प्लीज क्या हमारे पास ऊर्जा समविभाजन का नियम प्राप्त होता है। चलिए अब क्या कह रहा है, अब ऊर्जा समविभाजन का नियम है। ऊर्जा समविभाजन कोटियां तो हमने पढ़ी हैं अभी, कोटियां किस तरीके से हैं, और साथ में एकल द्विक और त्रिक के लिए मोलर विशिष्ट ऊष्मा की क्या करनी है, कल्पना करनी है। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें ऊर्जा समविभाजन नियम को पढ़ना है। तो मैक्सवेल ने ये नियम दिया था। मैक्सवेल क्या कह रहा है कि ऊष्मीय साम्यावस्था की स्थिति में किसी निकाय, ऊष्मीय साम्यावस्था की स्थिति में किसी निकाय की कुल ऊर्जा यानी टोटल ऊर्जा जो है वो समस्त स्वतंत्रता की कोटियों को समान रूप में विभाजित करती हैं और प्रत्येक स्वतंत्रता की कोटि किसके बराबर होगी, one by two half K T के प्रति अणु के बराबर होती है। हम ये कह सकते हैं कि जो हमारे पास ऊर्जा है ई, वो एफ, एफ का मतलब स्वतंत्रता की कोटियां हाफ के टी के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होती हैं। तो यही हमारा क्या है, ऊर्जा समविभाजन का नियम जो मैक्सवेल ने प्रतिपादित किया था। यदि प्रति अणु के लिए कैलकुलेट करें तो यू हम कहते हैं, यू क्या होगा, प्रति अणु हमारे पास क्या कैलकुलेशन मिलती है उसके लिए माध्य ऊर्जा जो मीन ऊर्जा है वो हमारे पास प्राप्त होती है। तो F by two K T. Okay, चलिए अब हम बात करें एकल, द्विक और त्रिक के लिए। ये क्यों लिखा, एकल परमाणु के लिए, द्विपरमाणु के लिए और त्रिपरमाणु के लिए, यानी वन, वन परमाणु, सेकंड और थर्ड, यानी तीन परमाणु हो। अभी टेबल बनाई थी, उस टेबल में हमने कोटियां लिखी थी, तो पहले एकल के लिए तीन थी, द्विक के लिए पांच और त्रिक के लिए सेवन। ये टोटल कोटियां हमारे पास क्या होती हैं, प्राप्त होती हैं। तो सबसे पहले मैं एकल परमाणु की बात करूं, एकल परमाणु के लिए u कितना होगा, F by two K T, और F की वैल्यू कितनी है यहां पर, three by two K T. Three by two K T, ये किसके लिए फॉर्मूला है, एकल परमाणु के लिए। द्विपरमाणु के लिए देखिए क्या फॉर्मूला आएगा, u बराबर F by two K T, तो u की वैल्यू कितनी है फाइव, और यहाँ कितना आ जाएगा five by two K T. फिर त्रिपरमाणु के लिए, त्रिपरमाणु के लिए क्या आएगा, u is equal to F by two K T, और यहाँ पर सेवन बाई टू के टी हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा। हमारे पास क्या आ जाएगा, ये डायरेक्ट आंसर प्राप्त हो जाएगा। ओके, तो ये हमारे पास है। अब हमें साथ में क्या कैलकुलेट करना है कि ऊर्जा समविभाजन का नियम डायरेक्ट पूछा भी जाएगा और इससे संबंधित क्वेश्चन भी आएगा और गामा की वैल्यू भी निकालनी है। साथ में हम ये भी लिख लेंगे गामा का मान कैलकुलेट करो। ओके, तो ये हम थर्मोडायनेमिक्स के अंदर पार्ट्स पढ़ चुके हैं। चलिए दोबारा से कवर करते हैं। एकल परमाणु गैस के लिए क्या करना है हमें? मोलर विशिष्ट ऊर्जा कैलकुलेट करनी है। तो मोलर विशिष्ट ऊर्जा का मतलब हमें सीपी कैलकुलेट करना है। क्या करना है? सीपी। सीपी क्या होता है और सीवी क्या होता है? नियत आयतन पर, नियत आयतन पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा, और इसको हम सीवी लिखते हैं, और अगर नियत ताप पर लिखें तो क्या होगा? सीपी। ओके, तो सीवी का फॉर्मूला क्या होता है? D U upon D T, और यू हमें पता है, अभी फॉर्मूला लिखा था F by two K T, और हम कौन सा कर रहे हैं? एकल परमाणु। कौन सा? एकल परमाणु। तो एकल परमाणु के लिए क्या होगा? Three by two K T. तो यहाँ पर वैल्यू रखिए आप three by two K T, और किसके रिस्पेक्ट डिफरेंशियल करना है? डी बाई डी टी के रिस्पेक्ट। तो यहाँ क्या आ जाएगा? Three by two R C V आ जाएगा। ओके, अब हम सीपी निकालें। सीपी क्या होता है? सीवी प्लस आर. क्या होता है? सीपी, सीपी क्या होता है? सीवी प्लस आर. तो यहाँ पर क्या होगा? Three by two R plus R, CP कितना आ गया? सीपी आ गया five by two upon R into R. Okay, five by two into R हमारे पास प्राप्त हो गया। और यदि आपने सीपी निकालना है तो आर की value eight by three joule into metre square होती है, इंटू फाइव बाई टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो लगभग पाँच कैलोरी के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या आ जाएगा? आंसर प्राप्त हो जाएगा। ओके, तो ये बात थी किसकी? एकल परमाणु के लिए। चलिए द्वि परमाणु के लिए बात करें। द्वि परमाणु के लिए एफ कितना होता है? फाइव। तो यू कितना आ जाएगा? Five by two K T. और हमारे पास सी, सी वी का formula D U upon D T, तो यहाँ से कितना आ जाएगा? फाइव बाई टू आर. क्या आ जाएगा? Five by two R. अब देखिए कहीं कहेंगे सर के टी की जगह आपने क्या कर दिया, आर को लिख दिया, तो क्या होता है बेटा जी? P V is equal to R T, P V is equal to R T. तो के टी को क्या लिख सकते हैं अपन? के टी को क्या लिख सकते हैं? आर टी। के टी को क्या लिख सकते हैं? एन आर टी में रूप में लिख सकते हैं। ओके, तो P V is equal to R T होता है, तो के टी के रूप में अपन इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ आर है, यहाँ के था, इसको मैंने आर के रूप में चेंज कर दिया, तो सी वी आ गया। और सी पी कैसे निकालेंगे? सी वी प्लस आर, तो सेवन बाई टू कितना आ गया? आर आ गया, तो ये आ गया सी पी। आर की वैल्यू रखेंगे तो लगभग हमारे पास जो कैलोरी है, मैं अगर देख के लिख रहा हूँ, कैलोरी जो है मेरे को याद नहीं है, सेवन कैलोरी के आसपास, यानी six point eight five six three, यानी सेवन कैलोरी के आसपास जो है हमारे पास आर की वैल्यू प्राप्त होती है। इसी तरीके से हम क्या निकालेंगे? त्रिपरमाणु के लिए निकाल देंगे। आपके लिए होमवर्क दे रहा हूँ त्रिपरमाणु के लिए, गैस के लिए। चलिए अब ये बात कर लिया, ये वाली बात कर ली। वो कह रहा है कि गामा की वैल्यू कैलकुलेट तो, तो गामा की वैल्यू किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं? गामा की वैल्यू, तो गामा की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ गामा की वैल्यू कैलकुलेट। तो गामा क्या होता है? सीपी अपॉन सीवी। क्या होता है? सीपी अपॉन सीवी। मेरे पास सीपी भी है, सीवी भी है, डिवाइड करें। गामा एकल परमाणु के लिए क्या आएगा? Five by two is equal to R और three by two is equal to R. तो क्या आ जाएगा? Five by two R into two by Two by three into R, तो आर से आर कैंसिल, टू से टू कैंसिल, तो फाइव बाई थ्री कितना आ जाएगा, थ्री, वन पॉइंट थ्री फाइव के अकॉर्डिंग गामा की वैल्यू आ जाएगी एकल परमाणु के लिए। और द्विपरमाणु के लिए same formula C P upon C V calculate करेंगे। पाँच नंबर का जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा कि ऊर्जा समविभाजन का नियम क्या है, एकल परमाणु, द्विपरमाणु और त्रिपरमाणु के लिए मोलर विशिष्ट ऊष्मा कैलकुलेट करो और गामा के मान की गणना करो। तो बेहद ईजी क्वेश्चन है, मुश्किल नहीं है। शायद 2018 में पूछा गया है, 2013 में पूछा गया है और 2015 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, तो ये क्वेश्चंस आप बड़े इजीली कंप्लीट कर सकते हैं, इजीली इसको कंप्लीट कर सकते हैं। ओके, तो मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके जो एग्जाम में इंपॉर्टेंट जो वैल्यूज़ हैं उनको अपन कवर करेंगे। तो ऊर्जा समविभाजन का नियम क्या है, वो कह रहा है कि किसी विशिष्ट मोलर ऊष्मा के लिए जो स्वतंत्रता की कोटि है वो one by two half K T के क्या है, इक्वल होती है। और एफ क्या है, स्वतंत्रता की कोटियाँ। स्वतंत्रता की कोटि कितने प्रकार की हैं, तीन प्रकार की, स्थानांतरण, घूर्णन और हमारे पास क्या आती है, कंपन। तो हमें इनके टोटल करने पर जो प्राप्त होने वाली कोटि है वो स्वतंत्रता की कोटि आएंगी, जिसे हम फ्रीडम ऑफ डिग्री कहते हैं। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि सभी विद्यार्थी इसका बेनिफिट ले पाएँ। Thank you all of you.